सो हाय दोस्तों, स्वागत करती हूँ एक बार फिर आपका हमारी Bol Fatafat फैमिली में। तो दोस्तों, जैसे कि हम सब जानते हैं कि जब मुनावर भाई Bigg Boss सीजन 17 के विनर बने थे तो वो ट्रॉफी को जो है वो डोंगरी में लेकर गए थे और वहां पर डोंगरी तो डोंगरी बाकी जगह से भी लोग आकर इकट्ठे हुए थे और बहुत ही मतलब शोरगुल के साथ जो है वो मुनावर भाई का जो है वहां पर स्वागत किया गया था। लोगों ने जो है वो मुनावर फारूकी के जो है चिल्ला चिल्ला कर वहां पर नारे लगाए थे और ऐसे में कहीं ना कहीं उसी चीज को Bigg Boss के बाकी कंटेस्टेंट भी कॉपी करते हुए नजर आए। जब अभिषेक ने जो है पहले अपने पेरेंट्स को जो है वो पंजाब में भेजा, वहां पर हॉल बुक करवाया, मतलब पैसे लगाए और फिर लोगों को वहां पर इकट्ठा करा, ये सारी चीजें हुई तो उनका जो है स्वागत हुआ पंजाब के अंदर। फिर उसके बाद जो है वो Arun Tehlaka और Chintu, इन तीनों ने जो है वो एक मीटअप रखा, रैली निकाली और उसके उसका प्रमोशन भी इन्होंने दो तीन दिन पहले से ही जो है वो करना स्टार्ट कर दिया था। तो अब यहाँ पर जो है जब ये रैली यहाँ पर निकाल रहे थे तो यहाँ पर भी जो है भीड़ इकट्ठा और वहां पर Arun की जगह जो है, ये भी आपको बता दूं, Arun की जगह जो है ये भीड़ जो है वो नारे लगाती हुई नजर आई थी, मुनावर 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 के वहां पर जो है वो नारे लग रहे थे। और ऐसे में जो है अगर हम बात करें तो आप ये देखेंगे कि इस रैली में जो है ये लोग, आप देखिए ये लोग जो है Tehlaka और Chintu जो है ये कार के ऊपर खड़े हुए हैं और ये इनकी कार के देखिए यहाँ पर जो है वो इंडियन फ्लैग लगा हुआ है और इस इंडियन फ्लैग के ऊपर आप ये देखेंगे कि फैंस जो है वो चढ़ रहे हैं। इवन ये फैंस नहीं है, ये Arun और Tehlaka की टीम के ही मेंबर हैं जो कि इनको रोक रोक कर जो है वापस गाड़ी में बैठने के लिए कह रहे हैं, ताकि जहां पर इन्होंने स्टेज वगैरह लगाया है, साउंड वगैरह की जो इन्होंने करी है अरेंजमेंट, वहां पर ये इनको जो है वो ले जाए सारी सारी भीड़ से जो है वो बचते बचाते। तो ये मतलब चीजें इतनी गलत तरीके से हो रही है और वहां पर Arun Tehlaka समर्थी लोग इस चीज के ऊपर बिल्कुल ही ध्यान नहीं दे रहे। इनके टीम मेंबर्स खुद जो है वो इंडियन फ्लैग के ऊपर चढ़ चढ़कर जो है वो हमारे इंडियन फ्लैग की जो है वो डिसरिस्पेक्ट कर रहे हैं। तो आपको ये चीजें कहां तक सही लगती है? क्या इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं होना चाहिए? मतलब आप इतना मतलब पहले तो आप किसी को कॉपी पेस्ट करने में और इतनी सिक्योरिटी आपके अंदर आ गई है कि एक विनर जो अपनी जगह पर जो है ट्रॉफी को लेकर जा रहे हैं, जहां पर जब उसने लॉकअप विन किया था तब भी वो डोंगरी गए थे मुनावर भाई उस ट्रॉफी को लेकर। अब Bigg Boss जीतने के बाद भी वो डोंगरी गए हैं ट्रॉफी को लेकर। लेकिन ठीक है, चलो तुमने रैली निकाला, चलो ठीक है रैली निकाला, लेकिन मतलब इस सब चीजों में तुम्हारा मतलब ध्यान कहाँ है भाई? अपनी गाड़ी पर तुमने इंडियन फ्लैग लगा और उस इंडियन फ्लैग के ऊपर जो है वो सारे लोग जो है वो चढ़ चढ़ कर जा रहे हैं, तो ये इतनी बड़ी डिसरिस्पेक्ट जो है वो तुम कैसे कर सकते हो? तुम मतलब फैंस के उसमें इतना गुम हो गए हो कि तुम्हें मतलब बिल्कुल कुछ चीजें जो है वो दिखाई नहीं दे रही। और वहां पर एक चीज और बता दूं, वहां पर इतनी भीड़ इकट्ठा हुई थी और वहां पर जो है वो Arun की बजाय जो है वो मुनावर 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 के नाम के जो है वो नारे लग रहे थे। क्या जो ये गलती Arun Tehlaka और समर्थ ने की है, क्या ये गलती किसी और ने की होती? मानो क्या ये गलती अगर मुनावर से हुई होती तो उसके ऊपर कितने एक्शन अभी तक जो है वो हो गए होते, कितनी बातें इसके ऊपर अभी तक हो गई होती कि भाई इसने हमारे देश का जो है वो अपमान करा है, इसको यहाँ भेजो, इसको वहां भेजो। लेकिन ये गलती Arun Tehlaka और समर्थ से हुई है तो इस चीज को जो है वो नजरअंदाज क्यों किया जा रहा है? भाई हम सड़क पे भी चलते हैं, अगर हमें कहीं अपना इंडियन फ्लैग दिखाई देता है ना पड़ा हुआ तो हम उसको रिस्पेक्टफुली जो है वो उठा लेते हैं। अगर हम कहीं पर नेशनल एंथम सुनते हैं ना तो अपने आप हमें जो है वो वो फीलिंग्स आती है, हमें गूज़ बम्प्स आते हैं उन सब चीज़ों को जो है वो सुनकर और हम वहीं पर जो है वो खड़े हो जाते हैं स्ट्रेट स्ट्रेट जो है वो उनके सम्मान के लिए। लेकिन ये लोग तो मतलब आँखों देखी इतना बुरा हाल जो है वो हमारे नेशनल फ्लैग का जो है वो कर रहे हैं। तो क्या कुछ आप इसके बारे में कहना चाहेंगे? प्लीज़ हमें हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ और सारे लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल Bol Fatafat को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।